ज़ती में अंनेस सीवी वारिख और और थी ट्रूर सुरु आत्वा। नॉईडा के मारवा स्टूडियो में 28 मार्च को एक मियूजिकल कारिकरम का आयूज रिण किया गया। हावाज गुरुही गुरुप जिसका मतलब है आरजू। उजबेकिस्तान से आए हावाज गुरुप का ये शांदार कारिकरम की आ गया।। इंडोर उजबेकिस्तान के रिष्टे को और मजबूत करनी के लिए डॉक्टर संदीप मारवा द्वारा इस रंगा-रंग कारिकरम क आयो जिन किया गया आपको बता दे किस कारिक्रम की शुरुआत कड़ेश वंदना के साथ दीप रज्वलित करकी की गई आपको बता दे किस्टान अरुजवेकिस्तान अरुजवेकिस्तान तीस साल पूरा होने की खुशी में ये उच्सव मना रहा है उच्वेकि होने के बावजूद हावास ग्रुप का हिंदी भाशा से और हिंदुस्तानी फिर्मों से बहुत प्यार है अरुजवेकिस्तान अरुजवेकिस्तान के में इस एक्सलेंस बिल्षोत अखातो और हावाज गुरही ग्रुप के आर्टेस्ट गुलूम जनोव खखरा मून गुलूम जोनौवा सखनोजा, गुलूम जनोव, दोस्तोन बिक, गुलूम जनोवा, रोविया खौन, इर्मा तू, मख्मून जोन शामिल रहे बतादे के हावास के द्वारा दिया गया म्यूजिकल पर्फॉर्मेंस मैजिकल रहा पुराने, नए, सभी तरह के हिंदी फिल्मों के गाने गाए गए, जिससे यहां के स्टूडेंट और लोग सभी मोहित हो गए और इन आर्टिस्ट का हिंदी प्रेम देकर सभी चकित रह गए मैज आर्टिस बाका आरशा पोलाद डर्टिसेंट्सटीस मरानली मिसेल कंदाई खुल मिसेल्छ एंद भी ॉणिस्टार जास तो यद्यारे मानली देकाष्मट मैज ब橋 अबञ्स का मねजिए आर्टिसे इसमारिग Understand कई मुढ खुलpowered हूच्छी कि अथमस्टे नहीं कि हमला कि अजया इस है, हम में भर्जू को ऑला कहते हैं जो जश्टे टो है कि अथम्हें औरे घ्साथ मेंगरा तो घुट कि अब भरता जोर्वार, जब फिर फूटने कि अथे में है जो कि ज्धिक साथ थी नहीं भर्बास पूल खला है गुलों जुनों चर्द को कि दर भी धानी पर पर जाये हम से लानी जैसे एक दर्या तूपानी सर पे लान तो पिरूसी पिर भी दिल ने इंदुस्ताई मेरा शुता है जापानी में बन्मुट इंदुस्ताई बन्मुट रत पूदी घंद सर पिर के बन्मुट जैसे लान तो पिरसो पिरी दें ने इंदुस्तानी मेरा शुता है जापानी पर पर जाइशाँ पर जाइशां पर जाइशां तु चीज़ पड़ी है मस्त मस्त तु चीज़ पड़ी है मस्त अबलु तो समच को समच को तो समच दिल बरतानी इसभावी कुछ तो समच को ऺैद्लियों की है रादी अबलु मच्च मोरा मने रख तो समच के बरतानी कुस अब नुके से जो लग सी नै लिवाएं दिल है अंडुस्तानी दिल है एंडुस्तानी झाला-ंडि-ख्जों I'll shout out to my channel Thank you We are so happy today being here So the students are very enjoying the show And we are also enjoying the show So.. We have met with Dr Sandeep Marwah in Tashkent When was here the big cinema festival So that time he said I will invite you for our university And you will perform there so today is that day so we are so happy being here again so thank you very much thank you we all want to know about havas what is okay okay so havas means from uzbek language arzu yeah or that exactly translate is the white envy and we in a good meaning this song yeah good meaning this work so we are our group is created like 10 years ago first we started with our our uzbek songs i mean our after song so after that in our country people very like indian bollywood movies and songs and then after that in 2014 we started just sing one two in the songs in our concert and after that when we upload our youtube channel so there are many indian fans become and they invite us so from that moment we started our journey to india very beautiful thank you thank you very much thank you i greatly appreciate to to dr marva for all of his efforts for for the uh just not enhancing but for for uh deepening of uh uzbek uh in the uzbekistan relations and of course as well as people to people contacts of course and the for for just uh the uh uh fully restoring of uh uzbek uh indian historical ties here अज का दिन बहुत महार है। सबसे पहले तो मैं हमारे आदमी एंजबेकिस्तान के राजड़ूत और उनकी पूरी जन्ता को बहुत-बहुत मुबार्ग बात देता ऑँ कि हिंदोستان और उस्बेकिस्तान ने 30 साल के अपने उस्बेकिस्तान रिलेशन जो हैं वो कायम किये हैं और इसी सीरियस के अंदर हाज हमने उस्बेकिस्तान से आया हुए इस हवस ग्रुप का एक बड़ा शांदार कारेकरम रखा जिस के अच्छी तरह जान सकते हैं कि पुराने और नए सभी फिल्मी गानों का यहां पर परदर्शन हुआ और जो जनता है जो लोग हैं जो स्टूड़न्ट हैं वो सरफ इससे लुभाई नहीं गए बलकि हम चकत और चुकन्ने हो गए कि जितना खुरसूरत हम नहीं गा सकते हैं उस से एक बार उजबेकिस्तान का नाम लेना शुरू किया है और यहीं हम चाहते थे कि हिंदुस्तान और उजबेकिस्तान की मैत्री है वो इस तरह के कारेकरमों से आगे बढ़ें यह हमारा धे रहा है लव पीस और यूनिटी थ्रू आर्ट और कर्चा हिंदुस्तान और इसी तरह खुले रहने चाहिए भारत मा की धर्दी के ओपर हमने सब को अपनी कला परदर्शित करने का हर बार मौका दिया है यह उसी प्रधा में उसी संसकारों का एक हिस्सा रहा है और आप जानते ही हैं कि मारवा स्टूडियो अग्रसर रहा है सबसे आगे रहता है जहां भी विदेशी कलाओं को यहां लाने का जो पूरा हम लोग जोर लगाते हैं पुरी कोशिश हमारी बनी रहती है और इसी तरीके से हम लोग हिंदोस्तानी कलाओं को मैं लेकर विदेशों में जाकर बहार परदर्शित करने की कोशिश करता हूँ